मैं एक ट्रेनिंग कंडक्ट करा रहा हूँ, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। Amazon Flipkart पे आपको ऑर्डर्स नहीं आ रहे हैं, कुछ काम मैं आपको बताता हूँ, अगर आप ये काम करते हैं तो आपको ऑर्डर्स आना शुरू हो जाएंगे और देखेंगे कि आपको सेल्स में इंक्रीमेंट होना शुरू हो गया है। अब सबसे पहले आपको करना ये है कि अपने प्रोडक्ट के combos बनाने हैं। Combos क्या होते हैं? Combos का मतलब ये है कि सपोज़ जैसे आप एक लिपस्टिक सेल कर रहे हैं, उसका कॉम्बिनेशन बनाते हैं, यानी कि तीन लिपस्टिक सेल करते हैं अब, तो ये combos हो गया कि आपने ज्वाइन करके एक पैक आप कस्टमर को दे रहे हैं। अब यहाँ पे कस्टमर अट्रैक्ट होता है combos को देख के, क्योंकि प्राइसिंग जो है यहाँ पे आपको, आप जो है क्योंकि शिपिंग आपकी हाफ के जी की ही लगती है, तो आप प्राइसिंग उसी हिसाब से डिसाइड करते हैं। जैसे सपोज आप एक लिपस्टिक दो सौ रुपये की बेच रहे हैं, अब वही यहाँ पे आप तीन लिपस्टिक चार सौ रुपये की बेचेंगे तो यहाँ पे कस्टमर को दिखेगा कि प्राइस तो बढ़ गया, लेकिन मुझे यहाँ पे जो डील है वो अच्छी मिल रही है, एक लिपस्टिक दो सौ की मिल रही है, चार सौ में मुझे तीन मिल रही है। तो कस्टमर उस प्रोडक्ट को परचेस करना चाहते हैं जिसमें डील अच्छी होती है। और ऑनलाइन में Amazon Flipkart पे जब भी कस्टमर आते हैं वो सर्च यही करते हैं कि उन्हें कौन से प्रोडक्ट में अच्छी डील मिल रही है। दूसरा तरीका यह है कि आप प्रोडक्ट की एसेसरीज सेल करिए। जैसे आप गारमेंट सेल कर रहे हैं, सपोज मैन जीन्स आप सेल कर रहे हैं, तो यहाँ पे आप सॉक्स भी सेल करना शुरू कर दीजिए। तो ये हाई प्राइस वाले प्रोडक्ट जो है वो लिस्टेड हैं आपके, लेकिन उसके बिहाफ पे आपने एसेसरीज भी लिस्ट करी तो एसेसरीज वाले कस्टमर्स आपके पास आएंगे और वो लेके जाएंगे। तो इससे क्या होगा, आपकी जो सेल्स है वो मेंटेन रहेगी। अब यहाँ पे हाई वैल्यू वाले प्रोडक्ट है लिस्टेड, लेकिन उसके साथ आपने एसेसरीज भी सेल करी तो आपका ट्रांजैक्शन चलता रहेगा Amazon पे, और फिर Amazon का सिस्टम ऑटोमेटिकली पुश करना शुरू करता है। तो यहाँ पे क्या है कि आपको सेल्स इंक्रीज होने के चांसेस हैं। तो ये तो हो गई गारमेंट की बात। अगर इसी तरीके से आप बैग्स में डील कर रहे हैं, सपोज आप बैकपैक सेल कर रहे हैं, तो बैकपैक से रिलेटेड एसेसरीज भी आप सेल कर सकते हैं। जैसे बैक, बैकपैक का आपका बैक कवर भी आता है, वो आप सेल कर सकते हैं। तो आपने यहाँ पे आपको पता है कि बैग कहाँ से आ रहे हैं, किस वेंडर से आप प्रोडक्ट ले रहे हैं, कौन से मैन्युफैक्चर से आप प्रोडक्ट ले रहे हैं, उससे रिलेटेड एसेसरीज आपको कहाँ मिलेगी, आपको आइडिया हो जाएगा। तो यहाँ पे आपकी जो मेन कैटेगरी है उसके साथ आपने अपना बिजनेस एक्सपेंड कर लिया और यहाँ पे आपने एसेसरीज भी लाना शुरू कर दी और वो सेल करना शुरू कर दी। तो ये दूसरा मेथड है जिस तरीके से आप Amazon Flipkart पे अपनी सेल इंक्रीज कर सकते हैं। तीसरा काम आपको ये करना है कि बायर्स के प्रोएक्टिवली आप क्वेश्चंस का रिवर्ट करिए। इसका अलग से टैब है, आप Flipkart पे देखेंगे तो बायर्स क्वेश्चंस का आपको लिखा हुआ आएगा। उस पर जब आप क्लिक करेंगे, जब मॉर्निंग में आप आते हैं अपने ऑफिस, तो बायर्स क्वेश्चंस पे आप क्लिक करेंगे तो जो भी क्वेश्चंस रिलेटेड पूछे हैं बायर्स ने, उनका रिवर्ट आप करिए।
सेलर पैनल पे आप जब जाएंगे तो यहाँ पे आपको बायर क्वेश्चंस में इस तरीके से आ जाएगा। अगर किसी बायर ने क्वेश्चन किया होगा, अनआंसर्ड पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो रिलेटेड प्रोडक्ट है वो यहाँ पे शो होगा। जैसे कि यहाँ पे पूछा गया है बायर्स के द्वारा कि आपका जो प्रोडक्ट है वो वाटरप्रूफ है, उसको हम बाथरूम स्लीपर में यूज़ कर सकते हैं। तो या तो आप कर दीजिए उसमें नॉट इंटरेस्टेड इनके क्वेश्चंस में, या फिर आप अपना रिवॉर्ड कर सकते हैं।
कस्टमर ने क्वेश्चन किया कि मुझे इस प्रोडक्ट के फैब्रिक के बारे में बताइए, आपने उसको रिवर्ट किया विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स। जैसे ही आप रिवर्ट करते हैं तो कस्टमर्स को लगता है कि हाँ मुझे कोई रिवर्ट करने वाले हैं, मेरे क्वेश्चंस का जवाब देने वाले हैं। तो यहाँ पे वो सेल्स जो है, वो जो क्वेश्चनिंग है वो सेल्स में कन्वर्ट हो जाती है। कस्टमर वहाँ से प्रोडक्ट ले लेता है कि अगर उस सेटिस्फाई जवाब मिला कि हाँ प्रोडक्ट जो है जैसा मैंने पूछा वैसे ही मुझे सेलर ने बताया और उसी तरीके का प्रोडक्ट मुझे मिलेगा, तो वो आपकी सेल्स में जनरेट हो जाता है। इसी तरीके से Amazon पे भी मैसेज का ऑप्शन देखेंगे तो वहाँ पे क्वेश्चंस पूछते हैं बायर्स, तो वहाँ पे भी आपको इसी तरीके से प्रोएक्टिवली रिप्लाई करना है।
इस पर रिंच सेट पे जब मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे ये Flipkart का ही प्रोडक्ट है। इस पे अगर हम देखें जो क्वेश्चंस क्वेश्चंस किए गए हैं कस्टमर्स के, वो यहाँ पे आपको दिखेंगे। ये देखिए।
तो ये तीन मेथड आप अप्लाई करिए, आप देखेंगे कि आपकी सेल इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएगी। और यहाँ पे वो कैटलॉग को इंक्रीज़ करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, उससे रिलेटेड एसेसरीज़ में ज्वाइन करने के लिए बोल रहा हूँ। तो इन्वेस्टमेंट भी आपका उतना नहीं लगेगा और जब आप इनका इन्वेस्टमेंट नहीं लगेगा तो आपको समझ में आएगा कि यही राइट वे है। किसी भी Amazon या Flipkart पे जब आप प्रोडक्ट लिस्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको इसी तरीके से सेल्स धीरे-धीरे जनरेट होती है। तो आप देखेंगे कि कुछ टाइम बाद जिस कैटेगरी में आप डील कर रहे हैं तो उसमें भी आपको ऑर्डर्स आना शुरू हो जाएंगे।